हाय फ्रेंड्स, टाइटल और थंबनेल देख के आप सबको तो पता चल ही गया होगा कि आज की रेसिपी है खिचड़ी प्रसाद की रेसिपी। और ये हम सभी को पता है कितना टेस्टी होता है, लेकिन इसे बनाना भी है बहुत ही आसान। तो इसके लिए मैं यहाँ पे ली हूँ डेढ़ कप गोविंदभोग राइस। पूजा पंडाल या मंदिर में जो प्रसाद बनता है वो इसी राइस से बनता है। और लिए हैं एक कप मूंग की दाल। अब ये जो दाल और चावल है इसे हम अच्छी तरह से पानी से साफ़ कर लेंगे। इसके अलावा इस प्रसाद को बनाने के लिए मैं यहाँ पे ली हूँ फूल गोभी, आलू और गाजर, जिसे इस तरह से टुकड़ों में काट लिए हैं। इसके अलावा आप चाहे तो और भी कुछ सब्जी ऐड कर सकते हैं। तो चलिए अब आते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। यहाँ पे पहले से ही कढ़ाई को गरम कर लिए हैं। अब इसमें ऐड कर रहे हैं सरसों का तेल। इस प्रसाद को सरसों का तेल में ही बनाने वाले हैं, इससे इसका फ्लेवर और भी अच्छा आता है। तो तेल गरम हो जाए तो उसमें दो तेज़पत्ता, दो लौंग और थोड़ा सा दालचीनी और एक इलायची। अब जो सब्जी हम लोग काट के रखे थे उसे अच्छी तरह से पानी से धो लेंगे। उसके बाद इसमें ऐड करके इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के समय गैस का फ्लेम मीडियम में रखें और कुछ मिनट इसे फ्राई करके इसे कवर करके इस तरह से पका ले, तब इससे ये जल्दी ही पक जाएगा। लेकिन कवर करने के बाद भी इसे बीच-बीच में चलाते रहे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा सारा सब्जी अच्छी तरह से फ्राई हो गया है और ये हाफ बॉयल भी हो गया है। अब इसमें दो हरी मिर्च और एक चम्मच ग्रेटेड अदरक ऐड करके इसे हम फिर से थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। कुछ मिनट फ्राई करने के बाद इसमें हम ऐड कर देंगे मसाला। तो मसाला में हम यहाँ पे लिए हैं आधा छोटे चम्मच जीरा, आधा छोटे चम्मच धनिया। और फ्रेंड इसे फ्राई करने के समय हल्दी और नमक का यूज़ नहीं किए हैं। राइस में ही जब हम लोग इसे उबालेंगे तब उसमें हल्दी और नमक तो यूज़ करेंगे ही, तो उसी से ये हो जाएगा। तो सब्जी हमारा फ्राई हो गया है। गैस ऑफ करके इसे साइड में रख देंगे और यहाँ पे हम बैठा लेंगे पानी। तो यहाँ पे हम इस बर्तन का हाफ बर्तन पानी लिए हैं। अब पानी गर्म हो जाए उसके बाद ये जो चावल और दाल हम लोग पानी से क्लीन करके रखे थे वो इसमें ऐड कर देंगे। तो चलिए चावल और दाल को ऐड कर दिए हैं। अब इसमें ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक। तो मैं यहाँ पे दो छोटे चम्मच नमक का यूज़ कर रही हूँ। हाफ टी स्पून ऐड कर देंगे हल्दी powder, half teaspoon Kashmiri red chilli powder. इससे इसका कलर भी बहुत ही अच्छा आएगा। तो इसे थोड़ा सा हम चला लेंगे। फ्रेंड ये जो खिचड़ी प्रसाद है ये बनने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, झटपट ये बन जाता है, क्योंकि इसमें हम यूज़ किए हैं मूंग दाल और गोविंद भोग राइस, इसलिए ये बहुत ही जल्दी बन जाता है। तो गैस का फ्लेम हाई में रख के इसे उबलने के लिए छोड़ देंगे और बीच-बीच में इसे चलाते रहेंगे।
थोड़ी देर बाद जब ये अच्छी तरह से उबल जाए उसके बाद हम लोग इसमें जो फ्राई किया हुआ सब्जी था वो ऐड कर देंगे। तो चलिए सारे सब्जी और मसाला इसमें ऐड कर दिए हैं और इसे थोड़ा सा हम मिक्स कर लेंगे। इसे गैस का फ्लेम हाई में ही रख के बनाना है। और फ्रेंड, आप कोई भी khichdi रेसिपी बनाएं उसे बीच-बीच में ज़रूर चलाते रहें, नहीं तो ये नीचे में चिपक सकता है। तो आप देख सकते हैं ये हमारा khichdi बन गया है। अब गैस ऑफ कर देते हैं और इसके बाद हम लोग लगा लेंगे इसमें तड़का। तो तड़के के लिए मैं यहाँ पे सरसों का तेल यूज़ कर रही हूँ। सरसों का तेल गर्म हो जाए तो उसमें एक सूखा मिर्च और एक चम्मच पाँच फोड़न ऐड करके इसे थोड़ा सा हम कलर चेंज होने तक फ्राई कर लेंगे। उसके बाद ये जो khichdi है इसमें ये तड़का लगा देंगे और फिर इसमें ऐड कर देंगे आधा छोटे चम्मच से थोड़ा सा कम गरम मसाला। अब इसे हम मिक्स कर लेंगे। मैं यहाँ पे थोड़ा सा पतला रखी हूँ क्योंकि हमें पतला khichdi पसंद है, लेकिन ये जब ठंडा होगा तो थोड़ा सा बैठ जाएगा। और आप लोग को बहुत ज़्यादा अगर बैठा हुआ khichdi पसंद है तो इसे थोड़ा सा और उबाल लें। तो चलिए अब इसमें ऐड कर देंगे वन टीस्पून चीनी, इससे इसका टेस्ट और भी ज़्यादा खुल के निकल आएगा। तो अब इसे थोड़ा सा स्टैंडिंग टाइम में रखें, उसके बाद इसे सर्व कर ले। फ्रेंड, ये इतना टेस्टी बनता है कि आप इसे प्लेन भी सर्व कर सकते हैं, लेकिन आप चाहे तो कोई भी पापड़ या भुजिया के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। सो फ्रेंड, कैसा लगा आज का ये प्रसाद की रेसिपी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मिलते हैं। Thank you.